Hello friends, welcome to our YouTube channel TaiyariBeginners ki। CBSE board ने दसवीं की परीक्षा रद्द कर दी है और बारहवीं की परीक्षा टाल दी है। सभी को पता होगा, कल से ये न्यूज़ चल रही है। अब इस न्यूज़ में डेप्थ में पढ़ते हैं कि क्या-क्या बातें कही गई हैं। सीबीएसई की ओर से प्रमोट करने का तरीका जो है जारी करने में अभी असमंजस है। लोगों का मानना है कि जो बारहवीं की परीक्षा टली है और दसवीं की परीक्षा रद्द हुई है और दसवीं परीक्षा पर जो मूल्यांकन किया जाएगा वो आंतरिक मूल्यांकन से प्रमोशन किया जाएगा। नौवीं के ऑफलाइन अंक, दसवीं के ऑनलाइन मूल्यांकन व प्रैक्टिकल से निकलेगा फॉर्मूला। और बच्चे निराश ना हो, ये जीवन के कौशल विकास का अवसर है। दसवीं की परीक्षा रद्द हो जाना उन बच्चों को बहुत ख़राब लग रहा होगा जो दिन रात एक करके कड़ी मेहनत में जुटे थे, लेकिन उन्हें समझना होगा कि जीवन में उतार चढ़ाव आते हैं। ज़िंदगी जीने के लिए जो जीवन कौशल आना चाहिए वह इसी तरह विकसित होना चाहिए। ठीक है, नीट पीजी 18 अप्रैल को मेडिकल छात्रों ने परीक्षा स्थगित करने की मांग की। अप्रैल मई में जेईई मेन की परीक्षा भी छात्र बोले केस बढ़ रहे हैं, परीक्षा टाल दी जाए। ठीक है, छात्रों को राहत भी दी गई है। अब इसे हम तो ये कहेंगे ये राहत नहीं है। स्टूडेंट्स लास्ट ईयर भी प्रमोट हुए, इस बार भी प्रमोट हुए। इसमें हो सकता है बच्चे अभी खुश हों कि हमें एग्ज़ाम नहीं देना पड़ेगा। तो ये बहुत ही बड़ा डिसग्रेसमेंट है ड्यू टू कोविड नाइन्टीन कि अगर आप एग्ज़ाम्स नहीं दे रहे हैं तो आपको बहुत ज़्यादा इसका खामियाजा आगे भुगतना होगा जब आप आगे बढ़ रहे होंगे। इसलिए तैयारी ज़रूर करिए, आप एग्ज़ाम दे रहे हो या नहीं दे रहे हो, तैयारी कीजिए, पढ़ाई कीजिए। बिल्कुल भी खुश होने की आवश्यकता नहीं है कि आपके एग्ज़ाम्स नहीं हुए हैं, आपके लिए बर्डन नहीं है। मुझे ऐसा लगता है कि अभी हो सकता है आपको ऐसा लग रहा हो कि अभी बर्डन नहीं है, पर इन द फ्यूचर बहुत सारा बर्डन आने वाला है। इसलिए स्टडी को छोड़िएगा नहीं और ना खुश होइएगा, इतना पढ़िए जो आपने एग्ज़ाम नहीं दिया है उससे ज़्यादा आपका तैयार हो जाए। ठीक है, इस वीडियो में इतना ही। कैसा लगा आपको वीडियो ज़रूर बता दीजिएगा। लाइक कमेंट शेयर करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने पर्सनल ओपिनियन कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए कि आपको कैसा लगा कि आपका एग्ज़ाम जो है कैंसिल कर दिया गया है। और ट्वेल्थ की परीक्षाएं तो होंगी, ऑफलाइन होंगी, उनकी भी आप तैयारी करते रहिएगा। टेंथ वालों के प्रमोशन हो जाएंगे। तो अच्छा लगा है तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो वॉच करने के लिए।